Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं General Science का सेट टू, ठीक है। प्रैक्टिस सेट टू आपका ये रहने वाला है और आपकी General Science का सेकंड जो टॉपिक है electric current, power, energy and voltage, ठीक है। टॉपिक वन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो भी जाके एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। आज ही साढ़े सात बजे, ठीक है, अकाउंटेंसी का आपका जो थर्ड पोर्शन है वो मैंने करवा दिया है, that is voucher approach. Clear? अगर वो भी अभी तक किसी ने नहीं देखा है तो जाके देख लो। हम लोगों ने इसको पूरा ज़ीरो टू हीरो सीरीज करके ये किया हुआ है। बिल्कुल अगर किसी को कुछ भी नॉलेज नहीं है तो उसके लिए भी पहले बेसिक से मैंने वहाँ पे करवाया, फिर हम लोगों ने MCQs किए। क्लियर? तो ये प्रैक्टिस सेट टू रहेगा आज के सेशन को। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए भाई। क्लियर? तो इस लेक्चर की पीपीटी आपको मिल जाएगी भाई कहाँ, हमारे टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। तो यहाँ से ये डाउनलोड कर लीजिएगा पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट। और एक चीज़ बता दूं, अभी जब आप लेक्चर अटेंड करोगे उसके बाद आपको खुद ही फील हो जाएगा कि पीपीटी की कितनी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इसमें मैंने जो बेसिक टर्म्स हैं कुछ वो मैंने खुद से डाली हुई हैं, वो आपको रिविजन के टाइम पे बहुत ज़्यादा काम आएंगी। क्लियर? अभी आप लोग लेक्चर देखोगे तो आप खुद ही समझ जाएंगे। क्लियर? तो चलो वन बाई वन बाई स्टार्ट करते हैं हमारा जो General Science का सेकंड टॉपिक है, ठीक है। तो पहली चीज, इलेक्ट्रिक करंट चीज क्या है भाई? क्लियर? इलेक्ट्रिक करंट चीज क्या है, बेसिक चीज हमें ये भी पता होना चाहिए। इलेक्ट्रिक करंट भाई जब भी चार्ज पार्टिकल्स का फ्लो होगा, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं दैट इज इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। तो चार्ज पार्टिकल्स कौन से होते हैं, जिनको आप लोग कहते हो इलेक्ट्रॉन्स। क्लियर? अब इलेक्ट्रिक करंट को आप कैसे समझ सकते हो, जैसे कि पानी होता है, पानी कैसे बहता है फ्लो में, ठीक है, जो स्ट्रीम होती है पानी की कैसे बहती है, तो वैसे ही आप लोगों ने इमेजिन कर लो इनविजिबल पार्टिकल्स जो है वो मूव कर रहे हैं किसी वायर के थ्रू, ठीक है, कोई भी तार हो उसके बीच में से वो मूव कर रहे हों तो वो होते हैं क्या, चार्ज पार्टिकल्स जो मूव करते हैं। क्लियर? नेगेटिवली चार्ज जो पार्टिकल है वो मूव करते हैं, पॉजिटिव चार्ज जो होते हैं वो मूव नहीं करते, ये आपको याद रखना है। क्लियर? बाकी इलेक्ट्रिक करंट की रिलेटेड अभी फिलहाल बेसिक देख लो, बाद में हम लोग इन डिटेल भी डिस्कस करेंगे। क्लियर? चलिए, जो यूनिट होती है, ऐसा यूनिट होती है इलेक्ट्रिक करंट की, वो होती है एम्पियर। हम लोग ए से डिनोट करते हैं और इसको मेजर किया जाता है एमीटर के द्वारा। क्लियर? ये भी आपने याद रखना है, एमीटर के द्वारा हम लोग इसको मेजर करते हैं। ऐसा यूनिट है एम्पियर करंट। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ, दैट इज पावर। अब पावर क्या चीज है? पावर कुछ भी नहीं है, सिंपल एक रेट है जो एनर्जी को कन्वर्ट या फिर ट्रांसफर करते हुए हमें बताता है। क्लियर? क्या है ये? एक रेट है जो एनर्जी को ट्रांसफर या फिर कन्वर्ट करते हैं जब, तो वो बताता है कि भाई कितनी रेट से वो पावर कन्वर्ट हुई है या फिर ट्रांसफर हुई है एक जगह से दूसरी जगह पे। क्लियर? अब आप लोग इमेजिन कर लो जो आपके घर पे बल्ब लगे हुए हैं, नाइट बल्ब जिसको बोलते हो आप लोग, ठीक है।
उस बल्ब की जितनी वोल्टेज ज़्यादा होगा उतना वो ब्राइट जलेगा, तो दैट इज पावर, ठीक है। जितना तेज पावर होगा उतना तेज आपका बल्ब जलेगा, बल्ब जलेगा, ठीक है। ये समझ लेना आप लोग। और यूनिट क्या है पावर की, दैट इज वॉट, ठीक है। वॉटेज मैंने आपको बोला था यहाँ पे, तो ये वॉट डब्ल्यू से हम इसको डिनोट करते हैं, क्लियर। और ये जो पावर है ये किसका प्रोडक्ट होता है, वोल्टेज और करंट का। वोल्टेज और करंट का ये प्रोडक्ट होता है कौन, पावर, क्लियर, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट वन इज एनर्जी। अब एनर्जी क्या चीज है? Energy is nothing but a capacity to do a work और प्रोड्यूस हीट, ठीक है। कुछ काम करने के लिए एनर्जी या फिर कोई हीट प्रोड्यूस करने के लिए जो एनर्जी लगती है दैट इज एनर्जी. इस जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी में आपकी एनर्जी है वो ये एनर्जी है। बाकी आप लोग जैसे बायो में एनर्जी पढ़ोगे तो वो that is a different kind of energy, same ही काम है इनका, बस यहाँ पे वो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर रही है, वहाँ पे आपको कुछ काम करने के लिए आपको जैसे पोषण दे रही है कि हाँ भाई आप लोग एक्टिव रह सको, आपको एनर्जी मिल गई कि ताकि आप कुछ काम कर सकें, clear. In context of electricity it's what makes your device function, ठीक है, उसको ही हम लोग एनर्जी कहते हैं, ठीक है। जब आपकी डिवाइसेस फंक्शन करने लगे तो दैट इज uh, क्या भाई साहब, हाँ हमारा जो पावर है वो फंक्शन कर रहा है। तो एनर्जी की यूनिट क्या होती है भाई, वॉट पर आवर, ठीक है, वॉट पर आवर, ठीक है, समझ आ गया। और एनर्जी को हम लोग कैलकुलेट करते हैं कैसे, energy is equals to power and time, ठीक है, power into time, P into T, ये हमारा हो जाता है एनर्जी, क्लियर। चलिए next one is voltage. Voltage क्या है ये? वोल्टेज कुछ भी नहीं है, ये पोटेंशियल डिफरेंस होता है जो करंट को एक सर्किट में फ्लो करने का रास्ता दिखाता है, ठीक है। Potential difference that makes current flow in a circuit. किसी एक सर्किट में कैसे करंट जा रहा है वो हमारी क्या होती है, सिंपल एक वोल्टेज होती है। ये एक फोर्स होती है, आप लोग ऐसे याद कर सकते हो, जो इलेक्ट्रिसिटी के पीछे होती है, दैट इज वोल्टेज. जितनी हाई वोल्टेज होगी उतना ही इलेक्ट्रिसिटी आपके पास तेज होगी, जितनी लो वोल्टेज होगी उतनी कम आपके पास इलेक्ट्रिसिटी होगी, दैट इज वोल्टेज, ठीक है। अब आप इमेजिन कर सकते हो, फोर्स करो इलेक्ट्रॉन्स को, पुश करो किसके थ्रू, वायर के थ्रू, तो दैट इज वोल्टेज, ठीक है। ऐसा यूनिट क्या होती है वोल्टेज की, दैट इज वोल्ट, वी से हम इसको डोनेट करते हैं और इसको मेजर किससे करते हैं, वोल्ट मीटर से, क्लियर, वोल्ट मीटर से। अब सिंपल टर्म्स में अगर मैं आपको कहूं कि भाई साहब कैसे आपको याद करने हैं ये सब चीजें, तो आपको बता दूं करंट जो है ये एक फ्लो है, पावर जो है ये एक रेट है, ठीक है, और एनर्जी जो है ये एक कैपेसिटी है, और वोल्टेज जो है ये फोर्स बिहाइंड इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है। ये चार इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, आपको क्लियर होनी चाहिए। मैंने आपको हर एक चीज बेसिक से बताया है, ये चीजें थी आपकी बेसिक टर्म्स वाली, क्लियर। अब नेक्स्ट चीज देखो, आपके घर तक इलेक्ट्रिसिटी पहुंचती कैसे है भाई, क्लियर। इलेक्ट्रिसिटी जो आपके घरों तक, ये देखो डेफिनेशन क्या है इलेक्ट्रिक करंट की, electric current is a rate of a flow of electric charge in a particular circuit, ठीक है।
ये क्या है, जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट है, नथिंग, ये क्या है, बस फ्लो, जो चार्ज होते हैं, पार्टिकल्स जो होते हैं, मैंने आपको बताया जो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स होते हैं वो जब फ्लो करते हैं, ठीक है, तो गुड कंडक्टर होते हैं, इंसुलेटर होते हैं, क्या चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आप बिल्कुल बेफिक्र हो, स्टेप बाय स्टेप में लेके जाऊंगा आपको, हर एक ही चीज़ को आपको वीडियो के लास्ट तक समझा के ही आपको यहाँ से जाने दूंगा। क्लियर? आप उसी चीज़ में बेफिक्र हो, ये वाला टॉपिक जो आपका बिल्कुल ओके हो जाएगा। क्लियर? इलेक्ट्रिक करंट समझ आ गई क्या चीज़ है। ये है हमारे पास एक छोटा सा फिगर जिससे आप लोग इमेजिन कर सकते हो, ठीक है। यहां से आप लोगों ने लगाई फोर्स, इस फोर्स से निकला क्या, पानी, ठीक है, मूविंग वाटर, जो हम लोगों ने क्या किया, एक विंड के ऊपर डाला, विंड ने क्या किया, स्पिन करना शुरू किया इस टरबाइन ने। यहां आगे लगी होती है एक शाफ्ट, उस शाफ्ट को जैसे ये टरबाइन क्या करेगी, स्पिन करेगी, तो ऑटोमेटिकली ये शाफ्ट भी स्पिन करेगी। जब ये स्पिन होगी शाफ्ट, तो आगे हमारे पास क्या है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर, तो ये भी आगे से स्पिन होगा, ठीक है, ये भी तो घूमेगा ना, मैग्नेटिक स्पिनिंग होगी इसमें, क्योंकि कॉपर वायर्स और कॉइल्स होती हैं इसके अंदर जो जनरेट करती हैं क्या, इलेक्ट्रिसिटी हमारी। जब ये यहां से हो जाएगा, स्पिन होना शुरू होगा, देन हमारे पास क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। यहां से उसके बाद फर्दर जो भी हमारे ट्रांसफार्मर्स वगैरह लगे होते हैं, देन हमारे स्कूल्स हों, कॉलेजेस हों, घर हों हमारे, वहाँ इलेक्ट्रिसिटी आपके पास पहुंचती है, ठीक है। ये थी एक बेसिक थोड़ा सा डायग्राम आपको बताया। अब यहाँ पे देख लो, यहाँ से आप समझ जाओगे, ये आपका पावर पावर प्लांट है। जब मैंने बताया था कैसे कैसे आपको फोर्सफुली जो पानी है उसको फेंकते हैं, फिर स्पिन होता है, फिर उसके बाद आगे एक शाफ्ट होती है वो स्पिन होती है, ठीक है। देन आपके पास नेक्स्ट स्टेप होता है क्या, ट्रांसफार्मर, उसके पास जाती है, ट्रांसमिशन लाइन के पास जाती है, देन ट्रांसमिशन सब स्टेशन होता है वहां पहुंचती है, देन जाती है आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन जहां से आप इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करते हो। उसके बाद आपके पास आता है ट्रांसफार्मर्स के पास, ठीक है। ट्रांसफार्मर्स के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा आगे, टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। तो जो ये ट्रांसफार्मर्स हैं यहां से फिर हमारे घरों तक लाइट पहुंचती है। क्लियर? ये थी हमारी how electricity reaches our home. Next चीज भाई, अब कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि क्या है पहली चीज, जैसे आपके पास क्या आ गया भाई, डायनेमो। डायनेमो क्या चीज है भाई, ये डायनेमो क्या है, ये एक डिवाइस है जो क्या करती है हमारी, कन्वर्ट करती है मैकेनिकल एनर्जी को। क्लियर? क्या करती है, मैकेनिकल, एक मिनट, मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करती है किसमें, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। क्लियर? याद रखना है आपने, एग्जाम में आ सकता है डायनेमो कि भाई mechanical energy to electrical energy में जब कन्वर्ट होती है तो उसको क्या कहते हैं, वो होता है कि हमारे पास dynamo. Dynamo is used for the conversion of Mechanical energy to electrical energy. Clear भाई? नेक्स्ट वन इज बैटरीज, ठीक है, जो आपकी बैटरी होती है उसका क्या क्या काम होता है? बैटरी जो होती है ये आपकी केमिकल एनर्जी, ओके, क्या करती है? केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करती है हमारा किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। क्लियर? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ये टर्म भी आपने याद रखना है भाई, बैटरी, ठीक है। जो अर्थ होता है, जो बोलते नहीं अर्थिंग वायर है, वो किस पर्पस के लिए यूज किया जाता है? तो वो सेफ्टी पर्पस के लिए यूज किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अर्थिंग वायर नहीं बोलते हैं, ये ये कौन सी वायर है भाई? ये अर्थिंग वायर है, ठीक है। अब आपके पास कंडक्टर पूछे जाते हैं, ठीक है, best conductor of electricity, best, सबसे top one of the best conductor of electricity is that is silver, ठीक है। उसके बाद आपके पास कॉपर आता है, उसके बाद एल्यूमिनियम आता है, उसके बाद आयरन आता है। ये चीजें आपने याद रखनी है। अब बैड कंडक्टर क्या हो गया? जैसे आपके पास प्लास्टिक है, ठीक है, ये हमारे बैड कंडक्टर होते हैं। क्लियर? चलिए जी, ये हो गया। Next one is same potential. जब भी सेम पोटेंशियल होगा तब क्या चीज होगा भाई? इलेक्ट्रिक करंट जो है वो पास नहीं करेगा, ठीक है, याद रखना है आपने ये। जब भी करंट सेम होगा, इलेक्ट्रिक करंट जो होगा वो फ्लो नहीं करेगा, वो पास नहीं करेगा। कहां से? बिटवीन टू बॉडीज। जब भी दो बॉडीज होंगी उनके बीच में वो फ्लो नहीं करेगा, उसको हम लोग बोलते हैं क्या भाई? That is same potential. Clear? Next thing आपके पास आ जाती है भाई इलेक्ट्रिक बल्ब। जो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब होता है, ठीक है, क्या है इलेक्ट्रिक बल्ब? ठीक है, जस्ट जो आप घर में जलाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिक बल्ब में क्या होता है? फिलामेंट, ठीक है। फिलामेंट किस आ, का बना होता है? फिलामेंट में क्या होता है भाई? फिलामेंट जो है मेड अप ऑफ टंगस्टन, याद रखना है आपने ये। ये जो इलेक्ट्रिक बल्ब में होता है फिलामेंट, वो बना होता है किससे? टंगस्टन से। क्लियर? अब जो हेलोजन लैंप होता है, ठीक है, हेलोजन लैंप जो होता है वो किसका बना होता है? वो हेलोजन लैंप का जो फिलामेंट होता है वो उसमें होता है टंगस्टन प्लस सोडियम, ये पॉइंट आपने याद रखना है, ठीक है। जो हेलोजन लैंप होते हैं उनका जो फिलामेंट होता है उसमें टंगस्टन प्लस सोडियम दोनों होता है, और जो फिलामेंट होता है इसका टेम्परेचर आपका 2000 डिग्री सेल्सियस से 2500 डिग्री सेल्सियस तक होता है। क्लियर? याद रहेगा ये ये टर्म्स आपने याद रखनी है, आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है फ्यूज। फ्यूज क्या है? फ्यूज यूज किया जाता है किस वजह से? क्योंकि भाई जो फ्यूज होता है उस वो हाई रेजिस्टेंस होती है उसमें और लो मेल्टिंग पॉइंट होता है उसमें। क्लियर? क्या होता है भाई? जो आपका फ्यूज होता है उसमें आपके पास क्या हाई रेजिस्टेंस होती है और लो मेल्टिंग पॉइंट होती है, ठीक। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है भाई क्या? वायर्स। वायर्स कितने टाइप्स की होती हैं आपके पास? वैसे तो तीन चार टाइप्स की होती हैं, बट दो इंपॉर्टेंट वायर्स जो आपने याद रखनी है that is black wire and red wire. Black wire कहाँ यूज होता है? That is ये न्यूट्रल वायर होती है, ठीक है, याद रखना है आपने ये। ये क्या होती है? Neutral wire, black wire. Red wire आप लोग जो नेक्स्ट होती है रेड वाली, रेड वाली क्या होती है? रेड वाली को हम लोग बोलते हैं live wire. Clear? Live wire and neutral wire, ये दोनों कंसेप्ट क्लियर हो गए आपके।
चलिए नेक्स्ट वन इज जो आ, हमारे घरों में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करते हैं उस कनेक्शन को क्या कहा जाता है? तो जो घरों में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है हमारे, उसको हम लोग को बोलते हैं पैरेलल कनेक्शन। ठीक है, क्या बोलते हैं? Parallel connection. Next one is transformer. अब ये जो ट्रांसफार्मर है ये क्या करता है, ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है? तो ये जो होता है हमारी जो वोल्टेज होती है, ठीक है, उस वोल्टेज को स्टेप डाउन भी करता है और स्टेप अप भी करता है। क्लियर? ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट बेसिक टर्म्स थी जो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट हमने देख लिया भाई, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमने देख लिया भाई, करंट कैसे मेजर किया जाता है जो हमने चेकआउट कर लिया भाई। नेक्स्ट वन इज इंपॉर्टेंट चीज जो आपको याद रखनी है, that is AC and DC. AC and DC क्या है? One is direct current and another one is alternating current. अब एसी क्या है? एसी फर्स्ट आ जाओ भाई डीसी पे। डीसी क्या चीज है? ये कांस्टेंट फ्लो रहता है इसमें किसका? इलेक्ट्रिकल चार्ज पार्टिकल्स का सिंगल डायरेक्शन में। क्लियर? एक ही डायरेक्शन में ये जो चार्ज पार्टिकल्स होते हैं ये फ्लो करते हैं, कांस्टेंट फ्लो रहता है। ठीक है, और most of the electronics devices जो होती हैं वो डीसी पे चलती हैं। क्लियर? डायरेक्ट करंट। क्लियर? जो भी करंट डायरेक्ट हो ऐसे आप लोग याद रख लो, तो उसको हम लोग डीसी बोलते हैं। Next one is alternating current. Alternating current में क्या है? जिसमें जो इलेक्ट्रिक चार्ज होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं, वो डायरेक्शन स्विच करते हैं। मतलब कि याद रखना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एसी में इक्वल होंगे। ठीक है, अब मान लो यहां से एक तरफ से सिक्सटी पार्टिकल्स हैं तो अपोजिट साइड से भी सिक्सटी पार्टिकल्स ही आएंगे। क्लियर? तो वो क्या होता है हमारे पास भाई? अल्टरनेटिंग करंट। ठीक है, एसी एंड डीसी ये मैंने यहाँ पे डायग्राम बना रखी है, यहाँ से आप देख सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है आपके पास कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स। ठीक है, कंडक्टर्स क्या होते हैं? ये कंडक्टर्स वो मटेरियल होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने में मदद करता है इजीली। ठीक है, जैसे most of the metals are good conductors. Clear? और अपोजिट कंडक्टर्स जो होते हैं, अब कंडक्टर्स क्या चीज है? जो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करने में मदद करें। इंसुलेटर उनका अपोजिट है, जो इलेक्ट्रिसिटी को रोकते हैं। क्लियर? जैसे कि रबर है, प्लास्टिक मटेरियल्स है, ये सब क्या है हमारे इंसुलेटर है। क्लियर भाई लोग? वोल्टेज मैंने बता दिया, करंट बता दिया, पावर बता दिया, ठीक है, रेजिस्टेंस, ठीक है, ये क्या चीज है रेजिस्टेंस और इसको मेजर कैसे किया जाता है, ये आप लोग ये समझ सकते हो जो रेजिस्टेंस है। Clear? How well something conducts electricity, ये वो मेजर करता है कि कोई भी चीज कैसे और कितने अच्छे से इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है, उसको हम लोग रेजिस्टेंस कहते हैं, जो हमारा मेजर करता है रेजिस्टेंस। ठीक है भाई लोग, लो रेजिस्टेंस रहेगी किसी ऑब्जेक्ट की तो वो ग्रेट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा। क्लियर? हाई रेजिस्टेंस होगा that means that it doesn't conduct electricity well. ठीक है, जिस चीज का रेजिस्टेंस क्या होगा, लो होगा, मतलब कि उसमें क्या है, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो क्या होगी, अच्छी होगी, अच्छी फ्लो होगी उसमें, ठीक है। और जिसमें हाई रेजिस्टेंस होगा उसमें जो इलेक्ट्रिसिटी है हमारी वो अच्छी फ्लो नहीं होगी। क्लियर भाई? ये दो पॉइंट आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये था हमारे बेसिक टर्म्स अबाउट, ये पूरी पीपीटी में आपको मिल जाएगी विद एक्सप्लेनेशन। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको अभी बता दी हैं, यहाँ पे टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है हमें। चलो भाई अब आते हैं सीधा हम लोग किस पे, हमारे क्वेश्चंस पे। चलो पहला क्वेश्चन है आपके पास, ये मैं आपको बता दूं पी वाई क्यूज भी मैंने इसमें डाल रखे हैं, ठीक है। ट्वेंटी क्वेश्चंस मिलेंगे आपको देखने को इसमें, ठीक है। उसमें से दस जो हैं वो पी वाई क्यूज हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। तो that's why आपको पता चल जाएगा कि भाई इस टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, dynamo is used for the conversion of which of the following. Dynamo इनमें से क्या कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है? High voltage to low voltage, okay ji, electrical energy to mechanical energy, mechanical energy to electrical energy, या low voltage to high voltage. Yes, high voltage to low voltage और low voltage to high voltage, ये दोनों काम आपके कौन करता है भाई? ट्रांसफार्मर करना है। ये दोनों ऑप्शन तो गए आपके। तो अब डायनामो मैंने आपको बताया था ये मैकेनिकल एनर्जी को क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो आपका सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। क्लियर भाई? चलिए मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, आ जाओ। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, the device which is used for converting chemical energy to electrical energy. ठीक है, केमिकल एनर्जी को जो कन्वर्ट करे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, वो कौन सी डिवाइस होती है? बैटरी होती है, मोटर होती है, जनरेटर होता है, या नन ऑफ these. Yes, क्या होता है इनमें से? तो भाई वो क्या होता है हमारे पास बैटरी होती है। क्लियर, क्या होती है वो? बैटरी होती है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट वाला। क्लियर भाई? चलिए जी, हाँ इंपॉर्टेंट है ये पीवाईक्यू था आपका। In three pin electrical plug, ठीक है, जो तीन पिन का इलेक्ट्रिकल प्लग होता है उसमें जो लॉन्गेस्ट पिन होती है वो कनेक्टेड होती है इनमें से किसके साथ? न्यूट्रल टर्मिनल के साथ, ग्राउंड टर्मिनल के साथ, लाइव टर्मिनल के साथ, या इनमें से किसी के साथ नहीं होती? यस, क्वेश्चन थ्री आंसर दीजिए भाई। तो भाई वो कनेक्टेड होती है आपकी ग्राउंड टर्मिनल के साथ, ठीक है, ऑप्शन बी है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर। क्लियर? चलिए move to next question. In electric apparatus earth, ठीक है, is used for which of the following purpose. जो अर्थिंग वायर मैंने आपको बताया था, जो अर्थ होता है ना, अर्थ किसके लिए यूज होता है? सेफ्टी के लिए यूज होता है, एज अ फ्यूज यूज होता है, रिड्यूस एक्सपेंडिचर या रिड्यूस करंट। तो वो किसके लिए यूज होता है भाई लोग? That is reduce safety for safety purpose. Safety purpose के लिए हम लोग अर्थ यूज करते हैं। Clear? Next one is which of the following is the best conductor of electricity. इनमें से बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कौन सा है, ये आपसे पूछा गया भाई। मैंने आपको चारों बताए थे, तो ये चारों ऑप्शंस में हैं। आप लोग मुझे सीक्वेंस में एक बार कमेंट करके बता दो, जितने भी लाइव बच्चे हैं ये सारे एक बार मुझे कनेक्ट कर दो एक, सबसे बेस्ट ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये। भैया बताइए। लेक्चर में पहले आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ ये। अब आप लोग मुझे ये इसका जवाब देंगे। क्लियर ही इसका जवाब मैं नहीं देने वाला। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए कि बेस्ट कंडक्टर ऑफ़ इलेक्ट्रिसिटी कौन सा है। चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question six. When the electric current does not flow between two bodies it means they have the same charge, same resistivity, capacity या सेम पोटेंशियल। यस, तो सेम पोटेंशियल के बारे में हमने ऊपर बात की थी। सेम पोटेंशियल जब होता है उस टाइम पे क्या होता है भाई, इलेक्ट्रिक करंट जो हमारा होता है वो फ्लो नहीं करता between two bodies. Clear? Question six clear. Next one देखो, question seven, what is the temperature of the filament of the lighted electric bulb. जो इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट होता है उसका टेम्परेचर क्या होता है? यस, ये भी मैं आपको ऊपर डिस्कस करवा चुका हूं। 100 degree to 200 degree Celsius, 2000 degree to 2500 degree Celsius, 500 to 1000 degree Celsius, 1000 to 1500 Celsius. तो भाई ये ऑप्शन बी है आपके पास करेक्ट, 2000 से 2500 degree Celsius. Clear? Option B है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, एट्थ क्वेश्चन की तरफ आ जाओ। The filament of an electric bulb is made up of which of the following given material. जो बल्ब का फिलामेंट होता है वो किससे बना होता है? ये मैंने आपको ऊपर भी समझाया था। तो वो किसका बना होता है भाई? वो बना होता है टंगस्टन का। ओके, टंगस्टन। और जो फिलामेंट होता है हेलोजन बल्ब का, किसका? हेलोजन बल्ब जो होता है आपका, जिसको हेलोजन लैंप बोलते हैं आप, इसका जो फिलामेंट होता है वो बना होता है tungsten plus sodium. Clear? Tungsten और सोडियम दोनों से बना होता है हेलोजन लैंप का फिलामेंट। क्लियर भाई? ऑप्शन ए हो जाएगा यहां हमारा एट्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नाइन पे आ जाओ। We often use fuse in the main electrical supply for safety, why? Fuse हम लोग क्यों यूज करते हैं? फ्यूज का क्या काम होता है भाई? यस, फ्यूज का due to its low resistance and high melting point. अगर हाई मेल्टिंग पॉइंट हो तो हम फ्यूज की लगाएं भाई, ठीक है। Due to its low resistance and low melting point, okay ji, resistance low है तो हमें किस काम की इलेक्ट्रिसिटी चाहिए फिर? क्लियर? मतलब कि मेल्टिंग पॉइंट भी लो है उसका और इलेक्ट्रिसिटी क्या हमारे पास हाई आ रही है, तो ये भी नहीं होगा। Due to its high resistance and low melting point, yes this is the answer. ठीक है, हाई रेजिस्टेंस होता है और लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, दैट्स वाई हम लोग फ्यूज यूज किया जाता है इलेक्ट्रिक सप्लाई में, ठीक है, उसकी सेफ्टी के लिए। Next one is the filament of halogen lamp. Yes, question ही आ गया आपके पास, is made up of which of the following given option. Filament जो होता है हेलोजन लैंप का, ये किससे बना होता है? Sodium iodine, tungsten iodine, tungsten bromine, tungsten sodium. Yes, तो भाई क्वेश्चन टेंथ का आंसर है आपका ऑप्शन है डी, टंगस्टन और सोडियम से बना होता है आपका हेलोजन लैंप का आ, अपना फिलामेंट। क्लियर? चलिए जी, next one is which of the given gases filled in tube lights. Tube lights में कौन सी गैस होती है? ये आपका पी वाई क्यू है भाई, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्लियर? चलिए, mercury vapour neon, mercury vapour argon, sodium vapour neon, sodium vapour argon. Yes, normal tube light जो होती है ना आपकी, ओके, नॉर्मल जो आपकी ट्यूब लाइट होती है उसमें आपको क्या क्या देखने को मिलता है, याद रखना, mercury vapour, okay, vapour and argon gases. ये गैसेस आपको नॉर्मल जो ट्यूबलाइट होती है आपकी उसमें देखने को मिलती है। तो दैट्स वाई ऑप्शन बी हो जाएगा आपका correct answer. Clear? Option B है आपका करेक्ट वाला। ठीक भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन ट्वेल्व पे आ जाओ। What is the full form of C F L? C F L क्या चीज है? Compact fluorescent lamp, centrally fixed lamp, chemical fluorescent lamp या condensed fluorescent lamp. Yes, C F L. तो फुल फॉर्म जो सी एफ एल की है वो है कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप। ठीक है, compact fluorescent lamp, option A है आपका करेक्ट आंसर भाई। क्लियर? चलिए क्वेश्चन थर्टीन पे आ जाओ। Why we preferred C F Ls over electric bulb? Compact fluorescent lamp जो होते हैं उनको हम लोग क्यों प्रेफर करते हैं इंस्टेड ऑफ इलेक्ट्रिक बल्ब? ठीक है, C F Ls are cost effective, C F S have long life, okay, C F Ls have transferred more electricity energy into light energy. ठीक है जी, ऑल ऑफ द अबव। तो बिल्कुल भाई साहब जो सी एफ एल्स होते हैं वो इलेक्ट्रिक बल्ब के अगर कंपैरिजन में देखा जाए तो उनकी कॉस्ट जो है इफेक्टिवनेस होती है, लॉन्ग लाइफ होती है और एफिशिएंट होते हैं सी एफ एल्स। ठीक है, तो that's why we prefer C F Ls over electric bulb. तो ऑप्शन डी है आपका करेक्ट आंसर, सारे के सारे यहाँ पे करेक्ट हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, white light produced in the tube light due to, ये तो बहुत इजी है भाई। क्लियर? यस बताइए। Heating up of copper wire, heating up of filament, acceleration of atoms, oscillation of modules. तो भाई फिलामेंट जो होता है वो हीट अप होगा तो ही तो आपको लाइट देखने को मिलती है, व्हाइट लाइट। तो that's why heating up of a filament. Clear? Next question देखो, what colour does a neutral wire have in electric supply? Electric supply में जो न्यूट्रल वायर होता है उसका कौन सा कलर होता है? ग्रीन, व्हाइट, ब्लैक, रेड। तो जो आपकी ब्लैक वायर होती है ये आपकी क्या होती है? न्यूट्रल वायर होती है। और जो रेड होती है इसको हम लोग लाइव वायर कहते हैं।
क्लियर, ये आपने याद रखना है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। Domestic electric, electrical supply wiring has a what kind of connection? कौन सा कनेक्शन होता है जो आपके डोमेस्टिक कनेक्शन होते हैं, तो उनको हम लोग बोलते हैं भाई क्या, पैरेलल कनेक्शन। ऑप्शन ए आपके पास यहाँ पे है बिल्कुल सही आंसर, तो parallel connection is correct one. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question 17, what is the colour of live wire? अभी हमने ऊपर डिस्कस करा था लाइव वायर का क्या कलर होता है, व्हाइट, ब्लैक, येलो या रेड। तो ब्लैक तो आपकी न्यूट्रल वायर है, क्लियर, तो रेड है आपकी लाइव वायर। क्लियर भाई, याद रखना। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। Transformer is used for what purpose? Transformer जो है वो किस लिए यूज किए जाते हैं? To convert AC into DC voltages, okay, to convert DC into AC voltages, to step up और step down AC voltages, to step up DC voltages. Yes, transformer किस लिए यूज किए जाते हैं भाई? तो ट्रांसफार्मर जो है वो एसी वोल्टेजेस को स्टेप डाउन या स्टेप अप करने में हेल्प करता है, इसलिए ये यूज किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी है आपके पास correct answer. Clear. Next one is a mobile charger is, mobile charger क्या है आपसे ये पूछा गया है भाई। UPS, step down transformer and inverter, step up transformer. Mobile charger जो होता है वो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। क्लियर, आपने याद रखना है, ये ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा यहाँ पे क्लियर। ठीक है, mobile charger step down transformer होता है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा यहाँ पे correct answer. I hope so आपको इस टॉपिक के जितने भी डाउट्स होंगे वो क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपको कहीं डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके कम-, अ, डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। पीपीटी आपको यहाँ मिल जाएगी, डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है भाई लोग, तो अब हाँ एक चीज़ बता दूँ, हम लोग कंप्यूटर का जो, कंप्यूटर जो सीरीज़ है हमारी, ठीक है, उस पर अभी तक एक भी वीडियोज़ नहीं आई हैं। मैं आपको प्रेफर करूँगा पहले जो हमारे 7 सेट थे प्रैक्टिस सेट वी एल डब्ल्यू वाले, वो एक बार सभी लोग जाके देख लीजिएगा। Mini mocks for V L W, उसमें I think 35 to 40 videos होंगी प्लेलिस्ट में, वो सारी ही देख लो, आपके लिए हेल्पफुल हैं, क्योंकि सारे ही टॉपिक आपके इसमें भी ऐड ऑन है। ऐसा नहीं है मैं अभी कंप्यूटर नहीं लाऊँगा, नेक्स्ट वही बता रहा हूँ मैं आपको, कंप्यूटर सीरीज में कल से शुरू करूँगा जिसमें सेट 1 होगा। ये टॉपिक वाइज में नहीं करवाने वाला आपको, क्योंकि ये मैंने पूरा क्रैश कोर्स करवा रखा है कंप्यूटर का। अगर नहीं देखा है तो कंप्यूटर अवेयरनेस करके एक, अ, प्लेलिस्ट होगी, वहाँ से आप जाके चेकआउट कर लेना, वो देख लीजिएगा। तो कल से सेट 1 आएगा कल कंप्यूटर का।
ठीक है, जिसमें हम लोग मिक्स्ड टॉपिक के क्वेश्चंस करेंगे, सिर्फ और सिर्फ MCQs होंगे उसमें भाई। तो एक सेट में आपके ट्वेंटी क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। क्लियर? बीस क्वेश्चंस बहुत हैं क्योंकि आपका दस नंबर का पोर्शन है। तो आपकी अगर मान लो ये मैं नौ से दस, ठीक है, नौ से दस आपके सेट आएंगे कंप्यूटर के भी, तो आप लोग यहाँ से देख लो। अप्रॉक्स ये स्टार्टिंग में बीस बीस के आएंगे, लास्ट में मैं आपको चालीस चालीस के सेट भी करवा दूंगा। ये मान लो आप पाँच सौ से छः सौ क्वेश्चंस में आपके कंप्यूटर के प्रैक्टिस करवा दूंगा। क्लियर? तो कल आपका कंप्यूटर सीरीज भी स्टार्ट कर देंगे और जीके ऑफ जम्मू एंड कश्मीर वाले और बाकी जो पोर्शन बचे हैं वो भी हम लोग साथ साथ करते रहेंगे। वीडियो पसंद आई हो भाई लोग तो लाइक कर दीजिएगा, और देखो भाई वीडियो बहुत लोग देखते हो बट सब्सक्राइब नहीं करते हो तो सब्सक्राइब भी कर देना यार अगर चैनल पर नए हो तो। मिलते हैं अगली वीडियो में, till then God bless you, खुश रहो, पढ़ते रहो, कीप लर्निंग, कीप शेयरिंग।